Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है सैटरडे का और अभी ना सुबह के साढ़े छः बजे हुए हैं और यहाँ पर मैं बच्चों के लिए टिफ़िन बना रही थी। तो नाश्ता मेरा बन चुका था और आज थोड़ा सा लेट हो गया था उठने में। लेट इसलिए हुआ क्योंकि सुबह पाँच बजे जैसे मैं डेली उठ जाती थी ना, तो उस टाइम पे ही मैं जग गई थी। फिर मेरा मन हुआ कि थोड़ा अभी टाइम है तो सो लेते हैं और इस चक्कर में मुझे हो गया लेट। तो बस यही है कि मैं सब्ज़ी कल काट करके रख ली थी, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। सब्ज़ी कटी हुई थी और उठ करके मैंने सब्ज़ी बना दी जल्दी से, क्योंकि सब्ज़ी को ही काटने में ज़्यादा टाइम लगता है। और यही फ़ायदा हुआ आज लेट उठने का, क्योंकि कल मैंने सब्ज़ी काट करके रखी हुई थी तो मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। तो बस यहाँ पर सब्ज़ी पराठे बन गए हैं, बच्चों का टिफ़िन वगैरह मैंने लगा दिया है और उनकी सारी तैयारियाँ कर दी है। और यहाँ पर बच्चों का ना छोटा मोटा जो काम रह जाता है वो मैं देख रही थी। और बच्चे ना अक्सर ही भूल जाते हैं हैंकी वगैरह लेना, तो इनको डेली याद दिलाना पड़ता है। वैसे तो वो एकदम से रेडी हो जाते हैं खुद से ही, मुझे नहीं ध्यान देना होता, लेकिन फिर भी छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो उनको याद दिलाना होता है। तो बस मैं यहाँ पे बैठ कर के उनसे पूछ रही थी कि अपना सारा सामान रख लिए हो या नहीं। और बच्चे यहाँ पर रेडी हो चुके हैं, इसके बाद ये लोग चले गए स्कूल। और स्कूल जाने के बाद इनके हम फिर लग गए हैं अपने घर के काम में। और ये है मेरी बालकनी का कोने का हिस्सा, इधर साइड में जहाँ पे कूलर रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी बहुत सारा सामान रखा हुआ है और ये सारा सामान ना अभी बिल्कुल भी काम नहीं आता है। मतलब अभी क्या ये डेली के काम का है ही नहीं, मतलब ऐसे स्टोर रूम में रखने के लायक है ये सामान, जो कि जल्दी यूज़ में नहीं आता है। तो हम लोग ने जुगाड़ करके इसको कहीं और शिफ्ट कर दिया है दूसरे जगह में। तो जैसे ही बच्चे गए ना, इसके बाद हम लोग इसी काम में लग गए थे, मैं और हस्बैंड। तो हम दोनों लोग मिल करके और ये सारा सामान यहाँ से हटा दिए थे। तो इसका बिल्कुल भी काम नहीं था। और अभी क्या है ना, बीच बीच में बारिश होने लगती है, तो यहाँ पर बारिश का पानी एकदम से डायरेक्ट ही पड़ता है, तो सारा सामान ख़राब हो जाता है। और वैसे भी कुछ सामान ख़राब ही था, तो उसमें अगर और पानी पड़ जाएगा तो वो पूरी तरीके से ख़राब होने में टाइम नहीं लगेगा। तो इसलिए हमने सोचा कि रखना तो है ही, तो इसको रख दिया जाए टाइम से और व्यवस्थित रहेगा तो नुकसान भी नहीं होगा। कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें कभी-कभी काम में आ सकती हैं।
तो इसलिए हमने उसको अच्छे से मतलब सही जगह पे रख दिया है जहाँ पे पानी ना पड़े। तो सारा सामान हटाने में ही बहुत ज़्यादा टाइम लग गया क्योंकि जो ड्रम एक रखा हुआ था ना, उसके अंदर छोटा छोटा ऐसे सामान रखा हुआ था जो काफ़ी ज़्यादा भारी था और यही सब हटाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया हमें। फ़िलहाल हमने सारा सामान यहाँ से हटा दिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो जगह है ना एकदम से खाली हो चुका है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। बस यहाँ पे एक सिलेंडर रखा हुआ है जो कि अभी खाली है और एक कूलर हमारा यहीं पे रहेगा फ़िलहाल। अभी ना इसकी ज़रूरत अब पड़ने लगी है क्योंकि गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा अब स्टार्ट हो गई है। तो कूलर अभी वैसे चलता नहीं है, मतलब इसमें पानी वगैरह तो हम लोग नहीं डाले हैं, बस ऐसे ही चलता रहता है। लेकिन अब कूलर का भी थोड़ा सा इंतज़ाम करना पड़ेगा यहाँ पर, इसलिए हमने सारा सामान यहाँ से हटा दिया है। और देखने में भी अच्छा नहीं लगता था, सारा सामान यहाँ पे भरा हुआ था अब और अब खाली हो गया ना तो देखने में भी अच्छा लगता है। और कुछ जूते चप्पल और हमारा जो डस्टबिन है वो यहीं पे रख देते हैं। तो बस यहाँ पे इतना ही सामान है। और एक जो चारपाई रखी रहती थी ना, वो चारपाई तो यहीं पे रहेगी, वो अभी नहीं जाएगी। और जब बारिश आएगी, बरसात का मौसम, तो उस टाइम पे फिर देखते हैं इसको फिर कहीं और शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि जब पानी पड़ेगा ना तो ये ख़राब हो जाएगी। तो फ़िलहाल अभी तो ये चारपाई यहीं पे है और बाकी जो सामान यूज़ का नहीं था वो हमने यहाँ से हटा दिया है। और अब खाली हो गया तो जगह भी बहुत अच्छी लग रही है। इसके बाद यहाँ पर सारा काम हो चुका था नाश्ते का, हस्बैंड चले गए हैं और चाय नाश्ता वगैरह करने के बाद फिर मैं आ गई थी रूम की सफाई करने। तो ये बेडरूम में बहुत सारा कपड़ा वगैरह फैला हुआ था, तो थोड़ा सा आज इसको ठीक करेंगे और इसको साफ़ भी करेंगे। ये जो सिरहाने वाला हिस्सा है ना, ये काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जैसे डस्ट लग जाती है ना तो समझ में आने लगता है कि हाँ बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। और ज़्यादा दिन नहीं चलता, सिर्फ एक दिन ही चल पाता है। अगर सफाई करेंगे ना तो ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन चलेगा, इसके अगले दिन फिर पता चलने लगता है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे डस्ट लग गई है। तो बस यहाँ पे अभी मुझे ना बेडशीट को चेंज करना है और यहाँ पे अभी यही वाली पुरानी वाली बेडशीट बिछी हुई है, तो पहले तो मैं सिरहाने को क्लीन कर दे रही हूँ, इसके बाद फिर मैं ये बेडशीट को निकाल करके और इस पर दूसरा लगाऊंगी। और अभी ये जो बेडशीट मैंने बिछा करके रखी है ना, ये बहुत पुरानी है, बहुत पुरानी नहीं है, मतलब थोड़ी पुरानी है। जो रेगुलर मैं इसको बिछाती थी ना, तो ये थोड़ा सा उसका कलर भी निकल गया है, इसलिए देख कर के लगता है कि बहुत ज़्यादा पुरानी है। तो अभी घर में जैसे काम चलता रहता था ना कुछ ना कुछ, तो घर गंदा होता रहता था, इसी वजह से मैं अभी सारी पुरानी बेडशीट ही बिछा रही थी। लेकिन अब जो है काम ख़त्म हो चुका है, वैसे तो काम चलता रहता है, लेकिन अभी फ़िलहाल इस टाइम पे बंद है। इस टाइम पे कुछ भी गंदा होने का चांस नहीं है तो मैं अपनी दूसरी वाली बेडशीट बिछा रही हूँ। और ये बेडशीट मैं काफ़ी टाइम पहले मंगाई थी। इससे पहले जो बिछी हुई थी ना, उसके साथ में ही मैं इसको मंगाई थी, लेकिन इसको मैं निकाली ही नहीं, ये ज़्यादा यूज़ में आई ही नहीं और उसी उसी को मैं यूज़ करती थी, इसलिए वो ज़्यादा पुरानी दिखने लगी थी। तो ये ऐसे ही रखी रह गई थी और ये एकदम से नई ही रखी है और ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। और जो चीज़ मुझे बहुत पसंद है ना, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, उसको मैं बचा कर के रखती हूँ, मतलब थोड़ा सा कम यूज़ करती हूँ। मुझे हर चीज़ ऐसा होता है मेरे साथ, चाहे फिर वो कोई भी सामान हो, अगर वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ना तो मैं उसका यूज़ बहुत कम करती हूँ। मुझे लगता है कि ये ख़त्म हो जाएगा, ये जल्दी ख़राब हो जाएगा, इस चक्कर में मैं उसको बचा कर के रखे रहती हूँ। और इसी चक्कर में ये बेडशीट भी मैं बचा कर के ही रखी थी, जो कि अभी भी नई दिख रही है। तो चलिए आज अच्छी वाली बेडशीट बिछा देते हैं और जो रूम का लुक है ना वो एकदम से चेंज हो गया है बेडशीट बिछाने के बाद। और इस बेडरूम में अभी कुछ भी नहीं है, सिर्फ बेड रखा हुआ है, इसके अलावा कोई सामान नहीं है। तो खाली है ना तो थोड़ा देखने में भी अच्छा लगता है। चलिए अब थोड़ा सा साड़ियों का ऑर्गेनाइजेशन देख लेते हैं। और यहाँ पर मैं निकालने लग गई थी सारी अपनी साड़ियाँ। जो साड़ी मैं यहाँ पे रखी हुई थी उन सबको मैं निकाल करके बाहर रख रही हूँ और मुझे इनको पैक करके अच्छे से रखना है। तो फ्रेंड्स, कल के वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि एक और पार्सल आया हुआ है, जो कि मैं कल आप सभी के साथ में शेयर करूँगी कि वो क्या आया हुआ है। तो चलिए अभी मैं बता देती हूँ कि ये साड़ियों को पैक करने वाला जो पैकेट्स आते हैं ना, तो यही मैंने मंगाया हुआ था और मुझे अब ये साड़ियों को उसी में पैक करके रखना है, अच्छे से organise करके। और काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा था कि ये साड़ी जैसे ऐसे ही रखी हुई थी, पैक नहीं थी, मुझे लग रहा था कि इसमें हल्की फुल्की डस्ट ना लग गई है। तो मेरे दिमाग में आइडिया आया क्यों ना मैं इसको पैकेट में पैक करके रखूँ, तो गंदी भी नहीं होगी और साथ ही साथ ये देखने में भी बहुत सुंदर लगेगी। तो देखिए यहाँ पे सारी साड़ियाँ मैंने निकाल करके रख ली है और अभी सारी नहीं निकाली है, बस कुछ ही हैं, मतलब जो थोड़ी सी कॉटन वाली हैं, सिल्क वाली हैं, इस टाइप की जो थोड़ी सी मुझे अच्छी लगती हैं, तो वही सब मैंने निकाल कर के रखा हुआ है। और ये देखिए, ये है पैकेट्स जो कि मैंने मंगाया हुआ है और ये काफ़ी अच्छा है। तो मैं अभी फ़र्स्ट टाइम ये मंगाई हूँ, इसलिए मैंने ज़्यादा पैकेट्स नहीं मंगाए हैं, सिर्फ दस मंगाए थे, क्योंकि मुझे लग रहा था कि पता नहीं कैसा होगा, एक बार मैं मंगा करके देख लेती हूँ और अगर मुझे अच्छा लगा तो फिर मैं और बाद में ऑर्डर कर सकती हूँ। तो इसीलिए मैंने बहुत कम मंगाया था और ये टेन पीसेस हैं। तो फ़िलहाल अभी जितने भी आए हुए हैं इन सबको मुझे पैक करके रखना है। मतलब ये दस पैकेट हैं तो दस साड़ियाँ ही आएंगी इसमें, एक के अंदर एक ही आएगा, बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, एक साड़ी आराम से आ जाती है। तो यहाँ पे मैंने देखिए पैक कर दिया है और साड़ी के साथ में ब्लाउज़ और इसके मैचिंग का जो पेटीकोट होता है तो वो सब कुछ मैंने इसी पैकेट में ही पैक किया है, ताकि जब भी मुझे पहनना हो तो इधर उधर फिर ढूंढना ना पड़े, सब कुछ साथ में ही मिल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने पैक कर लिया है। और ये जो पैकेट है ये एक ही तरफ से ट्रांसपेरेंट है, तो इससे पता चल जाएगा, बाहर से ही देख सकते हैं कि कौन से कलर वाली साड़ी इसके अंदर है। तो चलिए अभी फ़िलहाल ये दस साड़ियों को मुझे इस पैकेट में रखना है और इन दस में से सभी साड़ियाँ तो नहीं आएंगी, यहाँ पे बहुत सारी है, तो मैं आ, कुछ कुछ साड़ियाँ ही छाट करके रखी हूँ जो कॉटन की है, सिल्क की है या फिर जो थोड़ी और नई सी हैं, मतलब जो न्यू न्यू साड़ियाँ हैं उनको मैं अभी रख रही हूँ। इसके बाद मैं जब दोबारा ये पैकेट्स मंगाऊँगी और भी ज़्यादा, तो फिर बाकी की जो बची हुई साड़ियाँ हैं उनको मैं बाद में रखूँगी। तो देखिए अभी फ़िलहाल मैंने पैक कर दिया है और जो साड़ियाँ मुझे बहुत पसंद थी ना वही वही मैंने रखा हुआ है। और ये काफ़ी अच्छा तरीका है और इसके लिए एक कमेंट आया था कि आप अपनी साड़ियों को organise करके इस तरीके से रखिए पैकेट्स में, जो डेली वेयर की हैं उनको अलग रखिए और जो पार्टी वेयर की है वो अलग रखिए। तो तो ये सजेशन मुझे बहुत अच्छा लगा और उसी टाइम पे मुझे आइडिया आया कि क्यों ना साड़ियों के पैकेट्स मंगाया जाए और ये सारे साड़ियों को organise किया जाए इस तरीके से। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने अभी सबको रख दिया है। और एक साड़ी जो है ना सिल्क की थी, सिल्क वाली साड़ी ना एक पैकेट में दो आ गई थी क्योंकि वो कम जगह लेती है, और जो कॉटन की साड़ी है वो एक ही आई है, उसमें तो दो नहीं आ सकती। तो चलिए अभी मैंने इसको पैक करके रख लिया है और वापस से अब रख देते हैं उसी जगह पे जहाँ से मैंने इनको निकाला था। तो यहाँ पे मैं एक दिन देख रही थी, काफ़ी ज़्यादा डस्ट लग गई थी, तो उस टाइम पे भी मुझे लग रहा था कि मेरी सारी साड़ियाँ ऐसे ही रखी हुई हैं तो सब में भी डस्ट लग रहा होगा, तो इसलिए भी मैंने ये पैकेट मंगाया है कि डस्ट से बचेगा। और क्योंकि ना जब ज़्यादा डस्ट होती है तो अलमारियों के अंदर में भी आ जाता है। तो अभी मैं इनको इसी जगह पे रख दे रही हूँ और देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, एक तरीके का सब दिख रहा है और बाहर से समझ में भी आ रही है। तो जब भी मुझे पहनना होगा, जो भी पहनना होगा उस हिसाब से फिर मैं निकाल करके और पहन लूँगी। और इधर साइड में और भी साड़ियाँ भी रखी हुई हैं, उनके लिए मैं और पैकेट्स मंगाऊँगी, तो उनको फिर बाद में पैक करके रखूँगी। तो चलिए ये तो हो गया मेरा साड़ियों का ऑर्गेनाइजेशन, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। मैंने फ़र्स्ट टाइम ये ट्राई किया है लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो अभी मेरा ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी वाला काम हो गया है और इस काम के लिए मैं काफ़ी दिन से इंतज़ार कर रही थी कि कब ये पैकेट्स आएंगे, तो मैं कब साड़ियों को पैक करके रखूँगी। फ़िलहाल अभी सारा काम मेरा हो चुका है और ये काम करते करते ना बहुत ज़्यादा टाइम हो गया और समय का बिल्कुल भी पता नहीं चला, क्योंकि साड़ियों को घड़ी करके और पैकेट्स में रखना काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया था।
फिर यहाँ पे मुझे लंच बनाना है और दाल मैं चढ़ा करके गई थी, दाल मेरी पक चुकी थी तो बच्चों के लिए मैंने निकाल दी है अलग से कटोरी में बिना फ्राई की हुई और जितनी भी दाल बची है उसको मैं फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर दाल भी मेरी फ्राई हो गई है। तो दाल फ्राई मैं करती हूँ दो चम्मच देसी घी डाल करके और उसमें जीरा और थोड़ा सा हींग और हरी मिर्च, प्याज और जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा ना, इसके बाद इसमें टमाटर ऐड कर देते हैं और जैसे ही टमाटर गल जाएंगे इसके बाद इसमें ये दाल डाल देंगे। तो बस यहाँ पर सिंपल सा मेरा दाल में तड़का भी लग गया है। इसके बाद फटाफट से मैं इसमें चावल रख दूँगी और यहाँ पर बन जाएगा मेरा लंच। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये व्लॉग भी मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching.